हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ की मैथ वर्कशीट नंबर हंड्रेड करेंगे। डेट है इसकी 29 अक्टूबर 2021। टॉपिक है आइए लंबाई मापें। तो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Mind Boostingclasses को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो अमित की अध्यापिका ने कक्षा के सभी बच्चों को ईवीएस का एक प्रोजेक्ट दिया जिसमें सभी को कीट पतंगों यानी इंसेक्ट्स के बारे में जानकारी इकट्ठी करनी थी। प्रोजेक्ट करते हुए अमित के मन में जिज्ञासा उत्पन्न हुई कि क्या सभी कीट पतंगों की लंबाई बराबर होती है। आप भी नीचे दिए गए कीट पतंगों की लंबाई मापकर लिखिए। इन चित्रों को किसी कागज पर बनाकर भी आप लंबाई माप सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर कई सारे कीट पतंगे हैं, इनको आपको क्या करना है, मापना है। या तो आप इन्हें अपनी कॉपी में ड्रॉ कर लो, ठीक है, सभी को ड्रॉ कर लेना। ये जो कीड़े आपको दिखा रखे हैं, ये तितली है, ठीक है, ये देखिए चींटी है, और ये सारे के सारे आप लोग अपनी कॉपी में ड्रॉ कर लेना। जैसा उसके बाद ना आपको क्या करना है, स्केल लेकर स्केल लेकर ना इनको नाप देना है। स्केल आपको मैंने बताया था पिछली वर्कशीट में कि स्केल से कैसे नापा जा सकता है। स्केल इस तरीके से होगा, आपको रखना है ज़ीरो सेमी पर रखना है। ज़ीरो ज़ीरो से लेकर पंद्रह तक का नॉर्मली सबके पास स्केल होता है। अगर आपके पास ज़्यादा का है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको बस ज़ीरो जो है इस ड्राइंग के स्टार्टिंग में रखना है। तो इस ड्राइंग के स्टार्टिंग में देखो यहाँ इसकी पंख से ये ड्राइंग स्टार्ट हो रही है, तो हम ज़ीरो जो है स्केल का इधर रखेंगे, ठीक है। और यहाँ तक स्केल कितने सेंटीमीटर पर आ रहा है, मान लो इतना बड़ा स्केल है और यहाँ पर छः सेमी पड़ रहा है, यहाँ पर छः सेमी पड़ रहा है, और यहीं पर ये जो कीट पतंग पतंगा है ये पूरा ख़त्म हो रहा है, है ना। तो इसकी बैकवर्ड साइड है इधर पर। सो यहाँ जहाँ तक ये कीट पतंगा ख़त्म हो रहा है, इसकी बॉडी ख़त्म हो रही है, वहाँ पर छः सेंटीमीटर है। तो हमने ज़ीरो से शुरू किया और आ गया इधर छः। तो ऐसे आप मापिएगा। उसके बाद मापने के बाद हमें पता चला कि छः सेंटीमीटर इस कीड़े की लंबाई है। इसी तरीके से इसको नापना है, हो सकता है इसकी आधी सेमी हो क्योंकि देखो बहुत छोटा लग रहा है ये, इसकी एक सेंटीमीटर और इसकी चार सेंटीमीटर। इस तरीके से आप सभी को नाप लेंगे। तो सबकी लंबाई एक जैसी नहीं होती, सबकी अलग अलग होती है। प्रोजेक्ट को करने के बाद अमित अपने घर की विभिन्न वस्तुओं को पैमाने यानी स्केल से मापकर उनकी लंबाई पता करने लगा। आप भी अपने घर की निम्नलिखित वस्तुओं की लंबाई पैमाने यानी स्केल से मापकर तालिका को पूरा कीजिए। तो हम स्केल से मापेंगे लंबाइयों को, लेकिन उसे करने से पहले अगर आप लोग कोडिंग सीखना चाहते हैं, अगर आप खुद का App banane चाहते हैं, तो इसके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दी है, आप वो जाकर देख सकते हैं। उसमें कोडिंग के द्वारा आप ऐप कैसे बनाएँ ये आपको बताया गया है फ्री में, आ, कैसे करेंगे सब, ठीक है। तो जाइए डिस्क्रिप्शन की लिंक पर, वो बच्चों के लिए स्पेशल वीडियो है, आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पर हम लोग निम्नलिखित चीज़ों को मापेंगे। छह चीज़ें दे रखी हैं, जैसे कंघी, बिस्कुट का पैकेट, सौ का नोट, मोबाइल फ़ोन, गणित की पुस्तक की लंबाई और आपकी चप्पल। तो आइए सबको नापेंगे।
तो सबसे पहले अंदाज़ा लगाना है कंघी की कितनी लंबाई हो सकती है, आप अंदाज़ा लगाइए तो हो सकता है आपकी कंघी की लंबाई दस सेंटीमीटर हो। तो मैंने अंदाज़ा लगाया दस सेंटीमीटर। फिर जब मैंने असल में मापी, यानी पैमाने या स्केल से मापी गई लंबाई, फिर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने अंदाज़ा लगा लिया, अब आप जाइए अपनी कंघी के पास और उसको रियल में नापिए। तो ज़ीरो सबसे स्टार्टिंग में रखेंगे, जहाँ से कंघी शुरू हो रही है वहाँ ज़ीरो रखेंगे और जहाँ तक कंघी, जहाँ तक कंघी का अंत हो रहा है वहाँ पर हो सकता है सात पड़ रहा हो, हो सकता है पंद्रह पड़ रहा हो। तो इस तरीके से आप मापेंगे। मापने के बाद आपको पता चला कि आपकी जो कंघी है वो पंद्रह सेंटीमीटर की है। तो इस तरीके से आपने भर लिया कि लंबाई आपने अंदाज़ा लगाया दस सेंटीमीटर, आई कंघी की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर। फिर आते ही आपके बिस्कुट का पैकेट। कोई भी घर में बिस्कुट का पैकेट पड़ा हो आपके पास तो उसे नापना शुरू कर दीजिए, या अगर बिस्कुट का पैकेट नहीं है तो किसी चिप्स का पैकेट, किसी भी पैकेट को आप लोग नाप सकते हैं। हो सकता है अभी घर में ना अवेलेबल हो तो आप किसी चीज़ को भी, किसी भी पैकेट को आप लोग नाप लेना। तो 10 सेंटीमीटर लंबाई का अंदाज़ा है और पैमाने से जब हमने रियल में नापा तब भी आपका 10 सेंटीमीटर ही आया। फिर सौ का नोट, सौ का नोट हमने सोचा कि 10 सेंटीमीटर का होगा, लेकिन वो आया 15 सेंटीमीटर का। मोबाइल फ़ोन 10 सेंटीमीटर का हमने सोचा, अंदाज़ा लगाया, लेकिन वो 15 सेंटीमीटर का था। गणित की पुस्तक की लंबाई हमने 30 सेंटीमीटर अंदाज़ा लगाई, लेकिन वो 32 सेंटीमीटर की थी। चप्पल की लंबाई हमने 25 सेंटीमीटर अंदाज़ा लगाया उसका, लेकिन वो 20 सेंटीमीटर की थी जब हमने नापा तो। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग कर लीजिएगा इसको। यहीं पर आज की वर्कशीट समाप्त होती है। बहुत आसान वर्कशीट थी और बड़ी मज़ेदार थी। सो स्टूडेंट्स प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद आप लोगों को हमारे चैनल में जो न्यू वीडियोस आएंगी उनकी नोटिफिकेशन भी मिलती रहेंगी। ठीक है, तो बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा। Thank you.